हेलो फ्रेंड्स बेलकम बैक तो माई चैनल आज मैं बनाने जा रहे हूँ माजा वो भी बहुत ही आसान तरीके से और ये बनने के बाद बिल्कुल मार्केट के जैसा तैयार होगा तो इसे बनाने के लिए मैंने दो आम के पल्प को निकालकर मिक्षर में पीछ लिया है और ये रेसे वाले आम नहीं होने चाहिए और ये पल्प बिल्कुल महिन पीछने चाहिए और ये मैंने थोड़े खटे वाले आम लिये हैं तब एक पैन को घर्म करेंगे और इसमें जो आम का पल पीशा है उसे डाल देंगे और साथ में ही एक कप चीनी भी डालेंगे चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं अब इसे मिक्स करते हुए हमें चला लेना है इसे हम इसी तरीके से चार से पाँच मिनट तक चलाते हुए पकाएंगे इसे लगातार हम ऐसे ही चलाते रहेंगे ये देखें ये पकने के बाद इसका कलर भी काफी चेंज हो चुका है और ये कितना अच्छा दिख रहा ये देखें इसमें थोड़ी थोड़ी साइनिंग भी आ रही है मतलब ये पक चुकी है ये देखें इसका कलर कितना अच्छा दिख रहा ये देखें ये पक चुका है इसका कलर ही देख लीजिए इसी से ये पता चल रहा कितना साइन कर रहा अब हम इसमें एक गलास पानी डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे अब हम इसे दो से तीन मिनट और पकाएंगे इसे इसी तरीके से चलाते हुए हमें दो से तीन मिनट तक पका लेना है अब हम इसमें एक चमच विनेगर डालेंगे विनेगर डालने से ये एक महीने तक भी खराब नहीं होगा आप इसे फ्रीज में रखकर एक महीने तक यूज़ कर सकते है विनेगर के जगा पे आप नीमू का रस भी यूज़ कर सकते है अब हम गैस का फ्लेम आफ कर देंगे ये देखे ये पक चुका है हमारा अब हम इसे ठंधा कर लेंगे ये देखे ठंधा होने के बाद इसका कलर काफी चेंज हो चुका है अब हम इसे बरतर में निकाल लेंगे ये देखे ये अभी काफी ठीक लग रहा है और इसका कलर भी कितना अच्छा लग रहा अब हम इसमें दो गलास पानी डालेंगे कि ये काफी ठीक है अभी अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है अब ये देखे इसकी कंसिस्टेंसी विल्कुल जैसी चाहिए बैसी है अब हम इसे फ्रीज में ठंधा होने के लिए रख देंगे ये देखे ठंधा होने के बाद ये बिल्कुल लग रहा है ना मार्केट के माजा जैसा अब हम इसे एक गलास में निकाल लेंगे ये देखे रहा है अगर आपको हमारे रेश्वी पसंद आया हो तो पिलिज आप हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और ये अब हमारा माज़ा बेंगर बिल्कुल तैयार है आप इसे फ्रीज में रखकर एक महीने तक यूज़ कर सकते हैं